दोस्तों सचिन तंदुलकर के बेटे अर्जुन तंदुलकर ने एक ओवर में 31 रन लुटाए तो देखने लायक था रोहित सर्मा का गुसा जी हाँ दोस्तों आपको बता दे सचित द्लुकर के बेटे अर्जुन द्लुकर ने पंजाब किंग्स के खिलाब बेहद ही सर्वनाग गिंदबाजी की दो ओवर में अर्जुन द्लुकर ने अच्छी गिंदबाजी की थी उन्होंने किवल 17 रन दिये थे लेकिन उसके बाद इस गिंदबाज ने सबकी नाग कटा दी बता दे अर्जुन द्लुकर ने अपने तीसरे ओवर में एक दो नहीं बल्कि दोस्तों खुल 31 रन लूटाए सैम करण और पंजाब के नए बल्लेबाज भाटिया ने उनकी धजियां उड़ाते हुए अर्जुन के इस ओवर में चौके छकों की बरसात कर दी दोस्तों अर्जुन द्लुकर की पहली ही बॉल पर सैम करण ने खतरनाक छक्का लगाया और यहीं से अर्जुन की पिटाई सुरू हो गई दोस्तों अर्जुन द्लुकर की खराब गिंदबाजी पर रोहित सर्मा बेहत गुस्से में नजर आए बता दे जब अर्जुन द्लुकर की गेंदों पर चोके छके पड़ रहते तब रोहित सर्मा उन्हें समझाया भी लेकिन बावजूद इसके अर्जुन ने खराब गिंदबाजी की जिस पर रोहित सर्मा उन पर काफी नाराज थे और गुस्सा भी दिखा रहे थे दोस्तों अर्जुन ने अपने तीन ओवर की स्पेल में 48 रल लुटा दिया उन्होंने बस एक सफलता हासिल की थी तो दोस्तों आपको क्या लगता है अर्जुन द्लुकर को अगले मुकाबले में मौका मिलना चाहिए या नहीं आप अपनी राय हमें नीचे दिये गए कमेंट बाक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा और सब्सक्राइब कर लिजे हमारी यूटुब चैनल को धन्यवाद